सबसे पहले तो कमी है कि भाई इस गाड़ी के अंदर भाई जो डीएफ लेवल है वो बहुत जल्दी जल्दी खत्म हो रहा है। 25,800 का तो भाई सिर्फ इंजन ऑयल है। अब वैसे तो हम इसको भाई वहाँ लगे लगे भी चेंज कर सकते थे, पर यूँ है ना यहाँ आपको अच्छी से मैं दिखा पाऊंगा ना तसल्ली से। हा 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 हा, ओ हो हो। अच्छा एक स्कॉर्पियन है जिसके जो ब्रेक पैड है ना वो पीछे वाले ज़्यादा घिसते हैं भाई। ओ तेरा भला हो जाए तन तो सच्चे में भाई साहब। इसमें क्या है, इसमें ना आपको डीजल फिल्टर की हवा निकालने की जरूरत नहीं है। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ ना कि जब आप डीएफ डलवा रहे हो वैसा ना हालत तो खस्ता हो रही है इसकी भी, है ना। सारी समस्याओं का हल हो गया भाई अपना, लेकिन एक समस्या का हल भाई आज भी महिंद्रा के पास नहीं है। बाकी ये रहा भाई अपनी गाड़ी का सर्विस का बिल। फाइनली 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 भाई आज वो दिन आ गया जिस दिन भाई होगी अपनी scorpio n की सर्विस। तो जी अपनी स्कॉर्पियन भाई चल चुकी थी 40,000 किलोमीटर और भाई इसकी जो सर्विस का मुहूर्त है ना वो निकल ही नहीं रहा था भाई। बहुत दिन हो गए थे कराएंगे कराएंगे कराएंगे, लेकिन मैं चला भी नहीं रहा था ज़्यादा इसको। यही था कि 100-200 ऊपर नीचे चल जाए तो चल जाता है। फिर मैंने देखा कि यार जो पिछली सर्विस थी वो मैंने इसकी कराई थी 30,747 पे, अब अपनी गाड़ी जो चल गई है 41,118 किलोमीटर। अरे हाँ हाँ कराएंगे कराएंगे, सर्विस शेड्यूल ड्यू है। अब हम जा रहे हैं भाई सर्विस पे, तो भाई कमियां पेशी भी तो गाड़ी में चेक करनी पड़ेंगी ना। अच्छा यहाँ तो बहुत है इस गाड़ी के अंदर, लेकिन कमी पेशी भी तो गाड़ी के अंदर आती रहती है ना। वो कौन सी कमी पेशी है? सबसे पहले तो कमी है कि भाई इस गाड़ी के अंदर भाई जो डीएफ लेवल है वो बहुत जल्दी जल्दी खत्म हो रहा है। जब हमने इसका लास्ट डीएफ टॉपअप किया था 85%, I think 39,500-700 पे किया था, 1500 किलोमीटर ही गाड़ी चली और भाई 25% इस गाड़ी का डीएफ उड़ चुका है। तो डीएफ क्यों ज्यादा ले रही है? हालांकि अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे हम चेक करें तो यहाँ पे 11.2 की माइलेज भी दिखा रही है। अब समझ में नहीं आ रहा क्योंकि देखो डीएफ का जो कनेक्शन है ना वो सीधा सीधा आपकी गाड़ी की माइलेज से है। अगर गाड़ी अच्छा माइलेज निकाल रही है तो इसका मतलब आपका डीएफ भी ज़्यादा चलेगा, और अगर गाड़ी माइलेज अच्छा नहीं निकाल रही है तो डीएफ आपका नहीं चलेगा। तो वो चीज़ है। इसका डीएफ फिल्टर चौक हुआ होता तो रीजन आ गया होता, लेकिन वो भी नहीं है क्योंकि मैनुअल गाड़ी में तो वैसे इसको खींच देता हूँ। अब पहाड़ों पे गई थी वैसे वैसे खींच के आई थी, ठीक है। तो एयर फिल्टर तो हमने इसका भी चेंज कराया था 39,000, मतलब वही 40,000 में जब हम ले में थे उस टाइम पे करवाया था। तो देखते हैं भाई क्या मिलता है क्या नहीं मिलता। एक चलते हुए पीछे से वहाँ पे साइड में ना वहां से एक आवाज आती घर घर घर, कोई नट what loose हो या कोई पार्ट लूज हो, ठीक है। बाकी तो अब चलते हैं भाई लेके इसको महिंद्रा की वर्कशॉप में, वहां चेक करेंगे क्या क्या कमियां मिलती हैं इसके अंदर। ब्रेक पैड्स कैसे हैं गाड़ी के, शॉकर्स कैसे हैं गाड़ी के, ये सारी चीजें चेक करेंगे। नीचे से कुछ और चीज खराब तो नहीं है क्या नहीं है। और महिंद्रा वालों से भी एक बार पूछ लेंगे कि भाई तुम इसके अंदर MLD लगा दोगे क्या, Z8L वाला। तो यार welcome तो मैंने आपको किया ही नहीं। हेलो जी, welcome back to channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और फुल से लाइफ को एंजॉय कर रहे होगे। अब ठीक है, अब welcome हो गया ना। हाँ, और एक चीज और रह गई, इन्वॉल्व के दो स्प्रे भी तो नहीं करे। हाँ अब हुई ना भाई गाड़ी कंप्लीट, मतलब चलने के लिए गाड़ी में बैठते भाई दो स्प्रे इन्वॉल्व के बिल्कुल मत भूलना। और आज भाई मैंने स्प्रे किया था इसके अंदर इन्वॉल्व एलिमेंट्स के ओरा का, गाड़ी का जो ओरा है भाई बना रहना चाहिए। इतनी तगड़ी फ्रेग्रेंस है भाई ये, आपकी चाहे कितनी बड़ी गाड़ी हो, बड़ी SUVs के लिए तो खासकर भाई ओरा रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। और अगर आप इसका थोड़ा सा और बेनिफिट लेना चाहते हो ना, तो गाड़ी के कारपेट पे, और अगर आपका कारपेट वाला मैट है तो उस पे एक एक स्प्रे वहां पे और कर दो, आहा, पूरी गाड़ी ऐसे महक जाएगी और आपको फुल रिफ्रेश रखेगी। अब इतना स्प्रे करोगे तो बोतल की चिंता मत करना, 2 से 3 महीने तक आराम से चलेगी। फटाफट जाओ Involve Your Senses की Website पे और अपना फेवरेट Car परफ्यूम ऑर्डर करो, और कूपन कोड लगाना मत भूलना, नहीं तो जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलने वाला है उससे आप चूक जाओगे। लिंक और कूपन कोड दोनों ही मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, फटाफट जाओ, क्लिक करो और ले लो। अब महिंद्रा वाले अपने को कितना डिस्काउंट देंगे? उतना ही देंगे जितना देते हैं, क्या नहीं। अपनी तो पेड सर्विस है, इसमें लेबर चार्जेस ऐड होते हैं। क्या क्या चीजें चेंज होंगी आज वाली सर्विस में हमारी? Engine oil, air filter वैसे हमने चेंज करा था, चेक कर लेंगे 1000-1500 किलोमीटर में क्या ही खराब हुआ होगा उसका, ठीक है। एयर फिल्टर चेंज होगा, ऑयल फिल्टर चेंज होगा, डीजल फिल्टर 40,000 किलोमीटर चल गई हमारी गाड़ी। अब 40,000 किलोमीटर में डीजल फिल्टर चेंज कराऊं तो डीजल फिल्टर अगर लिखा होगा उसके अंदर इसके सर्विस शेड्यूल में तो चेंज करा लेंगे, अदरवाइज जब कभी साइन आएगा तो उस टाइम पे देखेंगे। और क्या रह गया भाई, नीचे के सारे नट पाने चेक कराने हैं। डिफरेंशियल ऑयल जो है वो मैंने गाड़ी का चेंज कराया था पीछे, हाँ हमारा जो डेड एक्सल चेंज हुआ था उस टाइम पे डिफरेंशियल ऑयल इसके अंदर डल गया था, तो 30,000 पे चेंज हुआ था, ठीक है। उसके अलावा गियर ऑयल की लाइफ जो है वो आपकी लाइफ टाइम ही होती है काफी गाड़ियों में, और इसके अंदर 1 लाख किलोमीटर की है। बाकी मैं ये कहता हूँ कि 60-70 हज़ार किलोमीटर पे आपको अपना जो गियर ऑयल है वो चेंज करा लेना चाहिए। रिकमेंडेड 60-70 पे करा लो। हाँ, टोयोटा तो कहती है लाइफ टाइम है उनके ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का, पर लाख किलोमीटर के बाद वो भी चेंज करा लेना चाहिए, ठीक है। और बाकी चलते हैं, देखते हैं बाकी एडवाइजर हमारे क्या कहते हैं कि जी 40,000 भी ये होगा, ये होगा, ये होगा, कुछ अंड हमारे तो नहीं जोड़ देंगे भाई सर्विस में, खैर ऐसा जोड़ते नहीं है भाई ये, ठीक है। लेकिन काफी एजेंसी वाले हैं जो जोड़ देते हैं तो वो हम कट करवा देते हैं। टाटा की सर्विस सुन के तो भाई साहब हैरान हो गया मैं, हैरियर की। अभी रिसेंटली अपना एक मित्र गए थे भाई सर्विस करवाने के लिए, 20-25 हजार का बिल बना दिया, ओ तेरा भला हो जाए। और भाई रैंगलर का सर्विस सुनोगे तो पागल हो गए, 25,800 का तो भाई सिर्फ इंजन ऑयल है। बताओ यार ऐसा कौन सा इंजन ऑयल डाल दिया। मर्सिडीज के अंदर भी जो इंजन ऑयल डलता है वो भी आप ही लगा लो 1100-1200 रुपए लीटर वाला है, तो बताया ऐसा कौन सा रूबिकॉन। और वो मर्सिडीज जी वैगन की बात कर रहा हूं मैं, मतलब जी वैगन के अंदर भाई साहब डलता है वो इतने का है, और जो रूबिकॉन है जो 70-80 लाख की गाड़ी है उसके अंदर भाई साहब कितने गुना, 5 गुना ज्यादा। बता यार आतंक मचा रखा है, तभी तुम्हारी जीप वालों की गाड़ियां नहीं बिकती। हाँ सर्विस में काटते हो तुम, वाले भी कर रहे हैं। हैरियर और सफारी के ऊपर भाई साहब इतना ज्यादा Service Cost है पूछो मत। अभी अपने एक सब्सक्राइबर भी मिले थे, उनके पास थी रेड कलर की हैरियर, पूछ रहे थे कैसी सर क्या गाड़ी है, तो मैं बोला यार सर्विस में, तो बोला हाँ सर सर्विस में तो काटते हैं भाई, ये नहीं है कि चलो हर 15,000 रुपये सर्विस होती है, लेकिन बोला हाँ सर Service Cost वाकई में ज्यादा है।
पिछली सर्विस हमारी कितने में हुई थी स्कॉर्पियन की? 10,500 में हुई थी। उसके अंदर चेंज क्या क्या हुआ था? Engine oil, oil filter, air filter, differential oil और एक दो चीज़ें और, हाँ ब्रेक पैड भी चेंज हुए थे रियर वाले, ठीक है, और फ्रंट वाले तो मैंने अभी 36-37 हज़ार पे ही चेंज करवाए थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भाई अपनी चेंज हुई थी और फिर 10,500 का बिल था। लो जी पहुंच गए जी हम डीएम महिंद्रा एंड भाई साहब, वैसे तो भाई मैंने सर्विस का टाइम लिया था दोपहर के बाद का और मैं पहुंचा हूं 3 बजे के बाद। चलो कोई बात नहीं, लगवाएंगे नंबर, वैसे तो लगवा रखा होगा भाई नंबर, समय लगेगा गाड़ी के अंदर जाने में। तो भाई जॉब कार्ड अपनी गाड़ी का बन गया है। और भाई अब मैं जब दोबारा गया था ना ये लाइट्स कराने के लिए बम्पर वाली, बैक लाइट का भी कनेक्शन ऊपर वाला पेंडिंग था। अच्छी लग रही है भाई बैक लाइट ऊपर वाली, अब सही लग रही है। अरे अच्छा गाड़ी हमारी बे में जाएगी ना भाई। तो भाई अपना जॉब कार्ड बन गया है गाड़ी का और एस्टिमेटेड जो हमारा बिल रहेगा सर्विस कॉस्ट वो है 9,670 रुपये जो अभी तक बताई गई है। बाकी देखते हैं क्या कुछ चेंज करेंगे, क्या करेंगे, क्या नहीं होएगा। अब एक बार गाड़ी को बे पे लगने देते हैं फिर पता लगेगा। अभी टाइम हो गया है 4 बज गए भाई, मतलब 4:15 का टाइम हो गया। अब देखते हैं कितनी देर में सर्विस हो जाएगी। जो एस्टिमेटेड अपने को टाइम मिला है ऑनलाइन वो आया भाई अपना अभी 6:30 बजे का, तो 6:30 बजे तक अपने को गाड़ी रेडी होके मिल जाएगी। लो जी बे पे आ गई गाड़ी। फिर अपना ड्रेन होएगा engine oil, air filter, coolant. Coolant change करेंगे 40,000 रुपये इसका क्या कहता है सर्विस शेड्यूल चेंज है या नहीं है?
कूलेंट नहीं होगा सर, कम होगा तो पूरा हो जाएगा, कम अगर हुआ तो पूरा हो जाएगा,
नहीं है ना अभी। हाँ कूलेंट की तो लाइफ ज़्यादा है, हैं? कम तो है ही नहीं, पूरा रखता हूँ भाई मैं। कट की आवाज़ आई, मेरे हाथ का टाइट किया हुआ था ये, ज़्यादा टाइट कर रखा मैंने, ओहो हो ज़्यादा दम लगा दिया मैंने।
ज़्यादा टाइट है इसलिए।
टॉर्क वाला होना चाहिए इसके लिए भी ना। ये ओ तेरा भला हो जाए, ये तो मैंने बहुत ज़्यादा टाइट कर रखे हैं, टूटने के चांसेस हो जाते हैं क्या है?
हाँ टाइट नहीं टूटेगा नहीं,
पर इतना टाइट करना नहीं चाहिए था ना, मेरे को ये था ना भाई कि रस्ट ना चली जाए कहीं से गाड़ी के अंदर ना।
टूटेगा नहीं,
तो जी एयर फिल्टर निकला अपना, दिख तो नया ऐसा ही रहा है ऊपर से, तो मिट्टी कितनी है, ऐसे मिट्टी चेक करते हैं। ये अरे क्लीन हो जाएगा, क्लीन ही कर लेते हैं भाई, हवा लग जाएगी इसके अंदर ना तो ठीक रहेगा, क्योंकि ऊपर से तो बिल्कुल नया ही है।
क्लीन करते हैं।
क्योंकि उसके बाद भाई मानो चाहे ना मानो 1000 किलोमीटर तो भाई चली है लद्दाख में, और आपको पता है भाई लद्दाख की मिट्टी कैसी होती है, क्या नहीं। आ हा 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 हा, ओ हो, चला दे। अरे अनिल क्या हाल है? ठीक है, मिट्टी तो बहुत है भाई। पांडे जी एक बात तो बताओ, ये 1500 किलोमीटर में 25% डीएफ खा गया, ऐसा क्यों?
हो सकता है सर स्टार्ट रही हो या तो गाड़ी,
नहीं गाड़ी तो लद्दाख में था, स्टार्ट तो रही थी ज़्यादातर,
हाँ तो अगर रनिंग ना भी करेगी स्टार्ट है तब भी खाएगी डीजल।
तब भी खाएगी।
हाँ तब भी खाएगी, जैसे डीजल जो भी है।
हाँ ये बात तो मैं भूल ही गया था, पर वैसे तो कोई फॉल्ट है नहीं क्योंकि माइलेज भी सही दे रही है एक हिसाब से।
नहीं कोई अगर कोई फॉल्ट होता तो लाइट आ जाती इसमें।
हाँ तो मतलब खड़ी रही है इसलिए। चलो भाई ये चीज़ तो अपना पांडे जी ने क्लियर कर दी। बाकी मिट्टी देखो भाई एयर फिल्टर में लद्दाख की मिट्टी कैसे चिपकी हुई है, हालांकि ऊपर कंपार्टमेंट सही है अपना, यहाँ तक गई है मिट्टी। इसको कवर कर लेना, यहाँ ना जाएगी।
क्लीन
इस पे हाथ लगा ले ऐसे,
इसमें नहीं जाएगी,
हाँ इसमें मत जाने दियो बस। अरे तेरा भला हो जाए।
इसीलिए तो बोल रहा था।
अब आप पूरी खोल दे भाई। लो भाई एयर फिल्टर हमारा बिल्कुल क्लीन हो गया, क्योंकि वैसे तो नया ही था, बस लद्दाख की मिट्टी इसमें ज़्यादा चिपकी हुई थी। चलो भाई डन है। हाँ वैसे एयर फिल्टर तो ऐसा है ना भाई, हर 5000 रुपये भी चेंज करा दो तो कोई ज़्यादा बुराई नहीं है। देखो साफ पड़ा है, बस मिट्टी थी जो अपनी लद्दाख की चिपकी हुई थी। चल मेरे भाई इस पर लगा दो कपड़ा और रख दो इसको, तो प्रेशर मार दिया।
वो प्रेशर मार दिया।
चलो रखो, कर दो पैक। एयर फिल्टर अपना हो गया ओके। कूलेंट अपना पूरा, मैंने भी थोड़ा सा हल्का खोला था ना, गाड़ी गर्म थी ना तो गैस सी बन जाती है। ये देखो कूलेंट हमारा पूरा है, कूलेंट की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये हो गया, हम चेक करेंगे ब्रेक ऑयल, ठीक है जी, इंजन ऑयल चेंज हो जाएगा, ठीक है। और बाकी जब गाड़ी लिफ्ट करेंगे वो वाला पार्ट आपको तब दिखाऊंगा, उसके बारे में तब बताऊंगा। ब्रेक ऑयल भी भाई एक बार चेक कर लियो, ऊपर का काम कंप्लीट करके इसको हल्का ढीला करके नीचे से अपना ड्रेन करके सबसे पहले भाई डलवाना चाहिए इंजन ऑयल, क्योंकि क्या होता है कई बार इंजन ऑयल हम ड्रेन कर देते हैं और ना डालना भूल जाते हैं, तो वही चीज़ है, और गाड़ी का सेल्फ मार देते हैं तो उसमें दिक्कत हो जाती है भाई। तो सबसे बेस्ट है जैसे ही इंजन ऑयल निकले अपना इंजन ऑयल डलवा दो, फिर अपना बाकी के सारे काम कराओ। तो भाई अपना पहले टायर खोल के चेक ही कर लेते हैं, ब्रेक्स ना साथ साथ चेक कराते चारों। देखो छोटी मोटी डस्ट तो चली ही जाती है। <laughs> ओ भाई पूछा था सर इसकी एलन की दे दो, मैं एलन की नहीं है भाई, चूड़ी से ही खुलते हैं ये। हाँ तो जैसी कैप है ना हब कैप, तो ये तो अभी एक बार ना भाई को चारों टायर खोलने देते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको कि कैसी कंडीशंस है हमारे ब्रेक पैड्स की। पीछे वाले 30,000 पे चेंज हुए थे, आगे वाले हमारे 36,500-37,000 पे चेंज हुए थे। तो आगे वाले मान लो 4,500 के आसपास चले हैं और पीछे वाले 11,000 किलोमीटर चल गए हैं। हाँ भाई साहिल कैसे हैं? ब्रेक सही है, डिस्प्ले सही है, पीछे ग्राइंड भी करवाई थी ना, सही है, ग्राइंड करवाई थी पीछे ये
New है, सही है, बिल्कुल नहीं है निशान।
सही है।
पीछे के चेक करते हैं,
कोई कचरा वचरा तो नहीं, खोलने की जरूरत तो नहीं, पक्का नहीं हुआ बिल्कुल।
नहीं कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल New है,
चलो भाई वैसे भी भाई मैं जब वॉशिंग वगैरह होती है उस टाइम पे इसके अंदर प्रेशर लगवाता ही रहता हूँ, तो कचरा ज़्यादा गया होगा ही नहीं। ले भैया पीछे वाला भी उतर गया, इसको और चेक कर लेते हैं ये क्या कहता है।
फिलहाल सही है, फिर भी खोल ले यार, रोज़ रोज़ तो खुलता नहीं। हाँ क्लीन कर देना खोल के। पीछे वालों को तो 10-1 हज़ार हो गए ना, तो आगे वाले तो चलो फिर भी 5-1 हज़ार हुए हैं, 5 भी नहीं हुए उनको तो पीछे वाले एक बार खुलवा के साफ़ करवा लेते हैं भाई। अच्छा एक स्कॉर्पियन है जिसके जो ब्रेक पैड है ना वो पीछे वाले ज़्यादा घिसते हैं भाई, आगे वाले इस गाड़ी के ब्रेक पैड जो है वो बहुत कम घिसते हैं। मतलब कंपेयर करें अगर हम आगे पीछे के तो पीछे वाले से ज़्यादा घिसते हैं, क्योंकि इसका जो पिस्टन है ना जो हैंड ब्रेक में यूज़ होता है, जो लगता है तो हैंड ब्रेक उठाया गियर लगाया चल दिया, तो जो पिस्टन है वो बहुत स्लोली मूव करता है, तो उस चक्कर में इसके ना जो अपना डिस्क पैड है जल्दी घिसते हैं। हालांकि हमारी डिस्क प्लेट आगे आगे वाली ग्राइंड हुई थी, पीछे वाली अब तक वही चल रही है, तो डिस्क प्लेट तो हमारी सही चल रही है, डिस्क पैड हमारे चेंज हुआ। और आप जब कभी भी अपनी गाड़ी के भाई डिस्क प्लेट ग्राइंड करवाते हो तो डिस्क पैड भी साथ साथ चेंज करवा लेना। मैं आपको बता देता हूँ, काफ़ी लोग क्या करते हैं कि हाँ भाई डिस्क पैड थोड़े बच्चे में 4-5 हज़ार किलोमीटर के लिए, तो फिर दोबारा से ना वो डिस्क प्लेट को ख़राब कर देते हैं। भी आप अपना डिस्क प्लेट को ग्राइंड कराओ या चेंज कराओ, डिस्क पैड आपको साथ ही साथ चेंज करवाने हैं। ले भाई साहिल दिखा कैसे निकले, ज़्यादा गंदे तो नहीं निकले, साफ ही थे ना?
नहीं निकले, सही निकले। हाँ, फिर भी मैंने दोबारा क्लीन कर दिए।
हाँ ज़्यादा कर दिए, ज़्यादा कचरा है भाई, इतना ही कचरा निकला है ना।
इतना ही निकला।
हाँ चलो कोई नहीं, ठीक है। उधर वाला भी पीछे वाला ही कर दियो, आगे वाला तो मेरे ख्याल लगता है साफ ही निकलेगा, है ना।
ठीक है।
हाँ चल लगा दे यार। अच्छा जब टायर लगाए ना तो थोड़ा सा हाथ से चढ़ाइयो नट। कई बार क्या करते हैं भाई, कई ना सीधा अपना नट लगा और अपना मशीन से चढ़ा देते हैं भाई, उस चक्कर में ना नट एक बार तो चढ़ जाता है, दोबारा मान लो कहीं पंचर वंचर खोलना पड़ गया ना तो भाई आपका सीधा स्टड टूट जाता है। इनकी हालत कैसी है? इनकी भी वैसी है, हैं?
ये कुछ गंदे हो रखे।
ये ज़्यादा गंदे हैं यार, पता नहीं इस वाली साइड से क्या गड़बड़ है यार, है इस वाली के ब्रेक पैड हमेशा ज़्यादा गंदे मिलते हैं और हमेशा जल्दी घिसते हैं ये वाले साइड में। पिछली बार भी जब मैं चेंज कराए थे इसके पीछे वाले ना, तो यही वाले ज़्यादा गड़बड़ करे थे। कुछ खास है क्या इस वाली साइड में है? चलो भाई अपना इसको एक बार रेगमार पे साफ़ करके, मतलब ये घिसाई नहीं होती बाइक तक थोड़ा सा घिस जाता है और जो जमा हुआ पार्ट होता है ना, जो डस्ट वस्ट कीचड़ पानी जो भी चलती है गाड़ी, वो अपना निकल जाता है, तो सही रहता है। क्योंकि कई बार उसमें ना कुछ ऐसे मेटल के पार्ट्स भी चिपक जाते हैं जो आपकी डिस्क प्लेट को ख़राब कर सकते हैं। तो सर्विस पे जब भी जाओ भाई, एक बार ना अपनी गाड़ी के ब्रेक पैडों को ज़रूर चेक करा लेना खुलवा के तसल्ली से। तो भाई ऐसा है, ये आ गया अपना सामान भाई, वो आ गया engine oil, 6 litre engine oil आ गया। एयर फिल्टर भाई गाड़ी में रखवा दे क्योंकि एयर फिल्टर हमारा ठीक है। अगर अब मैं एयर फिल्टर नहीं इशू कराऊंगा, फिर मैं, हालांकि जो पहले मैं एयर फिल्टर लेके गया हूँ वो भी मैं जॉब कार्ड ओपन करा के ही लेके गया हूँ, लेकिन कंपनी तो भाई वही है ना, बाई चांस कभी टर्बो में दिक्कत आए, कोई और चीज़ में आए, तो सर्विस शेड्यूल जो है ना वो आपका बिल्कुल ओके होना चाहिए। तो इसलिए भाई मैंने एयर फिल्टर ले लिया। वो थोड़ा सा डस्टी हुआ है तो 5-1 हज़ार किलोमीटर चलने के बाद अपना एयर फिल्टर बदल दो। एयर फिल्टर तो मैं यही रिकमेंड करूँगा भाई, इतनी धूल उड़ती है आज की डेट में ना, तो अपना हर 5000 पे चेंज करा ही देना चाहिए। तो एयर फिल्टर तो स्पेयर फिर भी रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा एसी फिल्टर भी हम चेंज करेंगे। ये रहा भाई हमारा एसी फिल्टर 475 रुपये का, ठीक है। ये 690 रुपये का हमारा ऑयल फिल्टर होगा, ठीक है। एक हमारा ये क्या चीज़ है भाई, ये मैंने देखा नहीं। अच्छा ये है ऑयल फिल्टर ना, फ्यूल फिल्टर, यानी इस बार डीजल फिल्टर भी चेंज हो रहा है इसका, है मतलब कंपनी 40,000 में डीजल फिल्टर चेंज कर रही है। ओके तो भाई ये है फ्यूल फिल्टर अपना, ऑयल फिल्टर 425 का, और ये रहा डीजल फिल्टर 690 का। अब शेड्यूल में है तो भाई करा लेते हैं चेंज। लो जी अब बारी आ गई इंजन ऑयल की। भाई जितने भी नट है ना शील्ड के, इनको चेक कर लेना एक बारी ना। वैसे भाई शील्ड का भी ये देखो कितना ही बढ़िया चीज़ लगवा लो, देख लो पेंट इसका भी शील्ड का उतर गया। तो एक बार इस शील्ड को भी पूरी को उतरवा के भाई दोबारा से पेंट करवाना पड़ेगा। चलो कोई नहीं, गाड़ी को तो बचा ही रही है ये। देखते हैं भाई इंजन ऑयल की हालत कैसी मिलती है। ओ तेरा भला हो जाए तन तो सच्चे में भाई साहब बच गया आज तो, मैं बच क्या गया भाई साहब, हो गया मेरे तो जूतों का काम हो गया ना, हो गया काम आज तो। <laughs> पहली बार हुआ है ऐसे, और आज तूने पहली बार ही बोला, पहली बार ही ऐसे झटका लगा। कैसा तेल खत्म, नेस्त नाबूद हो रखा है तो ना, मैं तो दूर ही हूँ। <laughs> अरे भाई साहब बच गया यार, बच क्या गया, जूतों में तो चला गया। ड्राई क्लीन के लिए देने पड़ेंगे भाई जूते अभी, तब बात बनेगी इनमें। अब भाई ऐसा है जब तक अपना इंजन ऑयल टपक टपक के निकल रहा है तो अपन भाई अपना फ्यूल फिल्टर चेंज करा लेते हैं। इस लोकेशन पे दे रखा भाई इसका फ्यूल फिल्टर सही है, सेफर साइड यहाँ आराम से दे रखा है, आराम से बंदा भाई खोल के निकाल भी ले। पाइप का कनेक्शन भाई हटा दिया, नट खोला, इसको बाहर उतार लेंगे। बाहर उतरने के बाद देखते हैं कैसी कंडीशन निकलती है इसकी। पहले जब स्कॉर्पियो आती थी उसमें चेंज होता था भाई 20,000 पे, फिर 30,000 इंटरवल किया, अब जो है इसका इंटरवल का रखा है 40,000 का। तो भाई अब देखते हैं क्या निकलता है। अब वैसे तो हम इसको भाई वहाँ लगे लगे भी चेंज कर सकते थे, पर यूँ है ना यहाँ आपको अच्छी से मैं दिखा पाऊँगा ना तसल्ली से। नीचे से ही खुलना था, वहाँ पे भी लगे लगे भी खुल जाता। बस ये है, चेक करते हैं इसमें इसकी हालत कैसी निकलेगी डीजल फिल्टर की अपने ना। देखा भाई, ओहो ये तो पूरा काला सा हो रखा है, हालत तो इसकी ख़राब ही हो रही है, है ना। ठीक ही इंटरवल रख रखा है कंपनी ने इसका, देखियो गत्ते वाले दे रखा ना ये।
हाँ, ये गत्ते में ही आता है।
हाँ अब नया डाले, आहा चलो सही है भाई, ये अब नया डालेंगे इसके अंदर। रबड़ भी चेंज होएगी ना। हाँ ये नए वाले में सारी चीज़ भाई आपको मिलती हैं। कई बार क्या करता है भाई टेक्नीशियन ना अपना चेंज नहीं करता रबड़ ना नहीं डालने के, कह रहे जी ठीक तो है, पर भाई आपको ऐसे नहीं करना, आपने तो भाई अपना जो भी रबड़ सारी आएगी ना अपना पूरा सेट कंप्लीट डलवाना है, अंदर की सील वाली भी और ऊपर की रबड़ की सील, क्योंकि भाई इतना टाइम रहा है वो बंद होगी, दोबारा नए सिरे से टाइट होगा तो नई सिरे से जानी चाहिए ताकि आपकी गाड़ी में लीकेज नहीं बनेगी, मतलब आपका जो फ्यूल फिल्टर है वो आपका लीक नहीं करेगा। बाकी भाई गाड़ी मांग रही है डीप क्लीनिंग तगड़े वाली, दिख रहा है ना मिट्टी कितनी जम रही है। तो देखेंगे भाई, देखेंगे क्या कराएंगे इसको तगड़े वाली। ओ तेरा भला हो जाए, मिट्टी देख रहे हो, अगर ज़्यादा दिन तक मिट्टी रहेगी ना भाई, ये जंग लगा देगी गाड़ी में। अभी तक तो जंग कहीं लगा नहीं है गाड़ी में नीचे, है ना। हाँ, और बहुत जल्द भाई इसके अंदर हमारे को MLD भी लगाना है। इसमें क्या है, इसमें ना आपको डीजल फिल्टर की हवा निकालने की जरूरत नहीं है, जैसे प्रेशर करके ऐसे ऐसे निकालते हैं ना, तो इसमें मोटर दे रखी है इसमें यहीं पे इन्होंने। हाँ, तो पांडे जी ने बताया कि सर इसमें ना मोटर दे रखी है, इसलिए इसमें ना हवा निकालने की जरूरत नहीं पड़ती। एक बार आप जैसे स्विच लगाओगे, एक बार लाइक काटना पड़ेगा कनेक्शन।
एक दो बार करना पड़े, फिल्टर खाली हो जाता है ना भरने के लिए।
हाँ हाँ हाँ, वही फिल्टर भर जाएगा एक दो बार। और भाई वाशर लगा रहा है, नट लगा रहा है, वाशर बदल दी भाई।
बदल दिया।
जब भी इंजन ऑयल चेंज होएगा, नट भले ही चेंज हो ना हो, लेकिन जो इसकी वार्सल है ना भाई, ये चेंज होनी चाहिए हमेशा, ताकि लीकेज ना हो। एक चीज़ और चेक करनी है भाई आपको, पूरी गाड़ी के जितने भी नट बोल्ट हैं नीचे सब पे हाथ लगवाना है। तो मैंने सारों पे हाथ लगवा दिया। हाथ लगवाना मतलब सबको एक बार टाइट करना है। अगर क्या आपका कोई छोटा मोटा नट भाई लूज हो तो वो अपना टाइट हो जाए। और यार शोकर रह गए चेक करने कि शोकर लीक करता नहीं। शोकर बिल्कुल ठीक है भाई हमारे, हाँ कोई लीकेज नहीं, ये भी ओके है, ठीक है। शोकर सारे चेक कर लिए, लीक तो नहीं कोई सा, पक्का?
नहीं है।
ये देखो भाई, ये देखो सारा बिल्कुल ओके, फिट एंड फाइन है। यहाँ पे ऑयलिंग क्यों रखी है?
ये यही वाला गया था, ये कपड़ा मार दिया है फिलहाल मैंने,
अच्छा ये क्या था, अच्छा ये पिछली बार हमने डिफरेंशियल ऑयल चेंज कराया था ना, इसका उसका है।
ये उसी का है।
चलो इसको भी भाई डीजल और शैम्पू लगवा के इसको भी साफ़ करवाऊंगा, ऐसे मॉइस्चर अच्छा नहीं लगता भाई गाड़ी पे ना। तो भाई एक स्प्रे आता है, ये डस्ट वस्ट छुड़ा देता है ऑयलिंग, तो भाई ये मार रहा है इस पर, मार दे मार दे, जहाँ जहाँ ऑयल पे जमा हुआ है मिट्टी विट्टी। WD-40 है क्या ये? उस टाइप का ही लग रहा है भाई मेरे को तो ये। तो कपड़ा ही मार दे यार इस पे यार, वॉशिंग का तो क्या है, उनसे उठ पाएगी गाड़ी। यहाँ पे थोड़ा कपड़ा ही मार के देख दे, अभी पता लग जाएगा दूध का दूध पानी हो जाए, कुछ करता भी या नहीं करता। ये करता तो है भाई, है ना। मिट्टी उतार दी, उतार दे यार, उतार दे, मार दे यार इस पर थोड़ा सा और मॉइस्चर हट जाएगा इधर का भी, इधर से भी। हाँ मार दे थोड़ा स्प्रे मार के और कपड़ा मार दे यार। लो जी अपना नीचे का सारा काम कंप्लीट। अब रह गया अपना इंजन ऑयल डालना और एसी फिल्टर चेंज करना, ये दो काम रह गए। और हाँ एक ब्रेक ऑयल अपने को चेक करना है भाई साहब, पहले अपने को ऑयल फिल्टर भी तो चेंज करना है, तभी तो इंजन ऑयल डालेंगे, क्या नहीं, क्योंकि ऑयल तो हो गया हमारा ड्रेन कंप्लीट। और हाँ DF भी डलना है भाई गाड़ी के अंदर। लो जी खोल दिया जी हमने ऑयल फिल्टर। ऑयल फिल्टर तो भाई जैसा हमारा ऑयल हो जाता है वैसा ही ऑयल फिल्टर हो जाता है, पूरा काला कलूटा हो जाता है ये। खैर डीजल गाड़ी में तो भाई कैसा इंजन ऑयल डाल लो तो तभी काला हो जाता है। एक बार हाँ वहाँ पे कपड़ा लगा के फिर बंद कर देना, और एक बार गेज से चेक भी कर लेते हैं। वैसे तो भाई 6 लीटर आता है स्कॉर्पियन में, 6 लीटर की कैनी आती है, ठीक है। तो देखते हैं, फुल सिंथेटिक ऑयल है भाई। और BS6 जो व्हीकल्स है ना भाई, इनके अंदर जो अब इंजन ऑयल डलता है ना, चाहे बाहर से मिले तो अब थोड़ा सा ना पतला हो गया वो, अब गाड़े वाला इंजन ऑयल नहीं डलता इनमें, पतला डलता है भाई, पतला चलता है पतला, स्लिम ट्रिम।
तो एक बार गेज लगा के चेक भी कर लेते हैं, वह तो पूरा ही हो गया होगा, फिर भी एक बार भाई फ़र्ज़ बनता है हमारा गेज लगा के चेक करने का। दिखा भाई पूरा है, चलो भाई कर दो भाई बंद।
पूरा है।
अब बारी है भाई अब गाड़ी में डीएफ डलने की। 60% भाई डीएफ है अपनी गाड़ी में। पर एजेंसी में क्या है ना, ये फ़ायदा है कि जितना लीटर डलेगा आपका उतना ही लीटर के आपके पैसे लगते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने पूरी बाल्टी ही 10 लीटर की लेनी पड़ेगी, और ले भी लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, जितना आएगा उतना डाल के बाकी अपनी बाल्टी रख लेंगे। पकड़ूँ भाई?
नहीं यार।
अच्छा हो जाएगा, चलो ले भाई, थोड़ा बहुत ही गिरता है, उसके बाद अपना वहाँ पे पानी मार देंगे। भाई पानी मारना ज़रूरी है क्योंकि फिर ना क्या होता है, ये वाइट वाइट जम जाता है भाई, है तो केमिकल ही ना एक तरीके से। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ ना कि जब आप डीएफ डलवा रहे हो, वैसे मैंने पहले भी बता रखा है कि उस टाइम पे आपको ना स्विच नहीं लगा के रखना, आपकी गाड़ी के अंदर स्विच नहीं लगाना, नहीं तो जो एक्यूरेसी है ना वो आएगी नहीं। एवरेज फ्यूल इकोनॉमी ये देखो 100% आ गया ना, तो ये इनएक्यूरेट आएगा अगर आपने स्विच लगा रखा होगा। जब भी आप डीएफ डलवाओ अपनी गाड़ी के अंदर तो उस टाइम पे आपको भाई चाबी लगा के नहीं रखनी है, अपना चाबी निकाल के, या मतलब लगी भी हुई है तो स्विच नहीं लगा होना चाहिए। अब लास्ट रह गया भाई अपना एसी फिल्टर चेंज होना, तो भाई अपना एसी फिल्टर चेंज कर रहा है। एयर फिल्टर की भाई जब लद्दाख में ऐसी हालत है तो एसी फिल्टर भी गए हुआ। दिखाना भाई एक बार मेरे को कैसी हालत निकलेगी। ये वाला यहाँ पे नया रखा हुआ है, बाकी ब्रेक ऑयल भी चेक कर लिया, कूलेंट भी टॉप अप कर दिया, मतलब थोड़ा सा पानी डाल दिया, तो पूरा तो था ही वो ऑलरेडी, बस वही है, बाकी अब सब कंप्लीट है। अब बस बिल रहेगा हमारा भाई, बिल कितना बनेगा, अब बिल में क्या क्या चीज़ें हैं, जो पार्ट डले हैं वही है, और अपना लेबर चार्जेस है, एक्स्ट्रा कुछ हमारी गाड़ी में डला ही नहीं, कोई एक्स्ट्रा चीज़ें ख़राब थी ही नहीं। तो इस मामले में वेयर एंड टेयर। हाँ भाई खाना हालत तो खस्ता हो रही है इसकी भी, है ना, बदल दे भाई बदल दे। तो जी सर्विस अपनी गाड़ी की हो गई और भाई बड़ी फास्ट सर्विस रही हमारी गाड़ी की, आज बोल सकते हैं कि एक एक्सप्रेस सर्विस रही हमारी गाड़ी की। सारी समस्याओं का हल हो गया भाई अपना, लेकिन एक समस्या का हल भाई आज भी महिंद्रा के पास नहीं है, और अब तो वो ना कोशिश भी नहीं कर रहा महिंद्रा इसके ऊपर ना। क्यों? क्योंकि भाई ये प्रॉब्लम है सिर्फ Z4 और Z6 variant के साथ, या Z2 कह लो आप, Z2, Z4, Z6 के अंदर ही ये वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है, और इसी का भाई ट्रिप ए और ट्रिप बी भाई कभी भी जीरो हो जाता है। सर्विस करते करते भाई ये जीरो हो गया, अब फिर 3.1 हो गया, ठीक है, तो ऐसे भाई रीसेट हो गया। मैं एवरेज फ्यूल इकोनॉमी रीसेट करता उससे पहले ही रीसेट होई पड़ी थी। तो भाई इसका कुछ समाधान कर दो। तो विवेक ने बताया जो यहाँ कोटा का है, तो बोले सर इसका समाधान ये है, इसके लिए गाड़ी आपको छोड़नी पड़ेगी, 4-5 घंटे चाहिए और वीक डे होना चाहिए, मतलब सैटरडे संडे नहीं होना चाहिए, उस दिन महिंद्रा का प्लांट बंद रहता है। मैं यहाँ से रिपोर्ट बनाऊंगा, रिपोर्ट ऑनलाइन वहाँ जाएगी, फिर वो ऑनलाइन ही इसका सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे और उसके बाद आपका गाड़ी का जो है ट्रिप ए ट्रिप बी जीरो होता है ये होना बंद होगा। हम यार इसके लिए फिर छोड़नी पड़ेगी गाड़ी। तो बोला कि ना इसके लिए आप छोड़ के चले जाना सुबह और दोपहर बाद अपना गाड़ी आप उठा लेना। तो मैं चलो ठीक है यार, इतना कुछ कर लिया, एक बार ये भी करके देख लेते हैं कि भाई होगा या नहीं होगा। कह तो रहा है कि बोला सर इसके बाद होगा नहीं, बाकी भाई होता रहे, क्योंकि ऐसा सॉफ्टवेयर अपडेट तो बहुत बार कर लिया भाई।
नहीं होता इसमें, कोई चेंज करने का ऑप्शन भी नहीं है ना भाई, हो ही नहीं सकता। बाकी ये रहा भाई अपनी गाड़ी का सर्विस का बिल। तो भाई अपनी गाड़ी में क्या क्या चेंज हुई वो तो आपने देख ही लिया। एक छोटा सा पार्ट था फुटस्टेप का, जो प्लास्टिक होता है ना वो टूट गया था भाई, उसके लॉक नीचे के, तो वो मैंने ऊपर से स्क्रू कर रखा है, तो वो मैंने पार्ट लिया है। लगवाया भी इसलिए नहीं क्योंकि उसके ऊपर पेंट कराना है, क्योंकि अपना फुटस्टेप तो पेंट है ना भाई, तो वो भी माफिया पे दूंगा पेंट होने के लिए। प्लस अपन ने एक पार्ट मंगवाया था अपनी नैनो का भी, टो हुक का था ना प्लास्टिक वाला पार्ट, ये देख लो भाई, ये देखो टो हुक का कवर जो है बम्पर पे लगता है, ये अकेला आया है। ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, है ये 56 रुपए का, पर भाई साहब ऐसे नहीं मिलता। तो ऑनलाइन चीजें ना ऐसे मिल जाती हैं ढूंढने लगो तो। अब आप तो कहते हो विक्रम भाई इसका लिंक दे दो, हर चीज का लिंक नहीं होता भाई, बैठ के मेहनत करके मशक्कत करनी पड़ती जब जाके वो चीज मिलती है। तो ढूंढने चलो तो चीजें मिल जाती है। अब जैसे हम जिप्सी ढूंढने निकले हुए हैं, एक भाई का मेल भी आया था और भी बहुत सारे आए हुए थे, उन भाई के पास है, पर उन्होंने ना डीजल इंजन डलवा रखा है। अब डीजल इंजन का हमारे पे कोई काम नहीं है भाई, पेट्रोल इंजन ही हमारे को चाहिए, चाहे आपने बलेनो वाला लगवा रखा हो, चाहे उसमें 1.3 जिप्सी किंग का आता है वो वाला होता हो, क्योंकि अपने को तो 4x4 चलाना है ना भाई, तो 4x4 नहीं चलेगा तो फिर फायदा क्या। डीजल वैसे ही भाई दिल्ली NCR में नहीं चाहिए, डीजल गाड़ी तो नहीं चाहिए। जिप्सी का मजा पेट्रोल में ही है और उसी इंजन में 1.3 या 1.6 बलेनो वाला, जो पहले वाली बलेनो आती थी वो वाला। तो जो ओवरऑल एक्सपेंस आया ना भाई अपना सर्विस के ऊपर, वो आया भाई 10,500 रुपए का, और उस पर अपना डिस्काउंट हो गया। तो मोटा मोटा आप ये मान लो सर्विस कॉस्ट आप काउंट कर लो भाई scorpio n की 1 रुपया पर किलोमीटर एक्स्ट्रा मान के चलो, ये आपकी सर्विस कॉस्ट पड़ती है। हर 10,000 के ऊपर 10,000 रुपया खर्चा आता है। पिछली बार में भी इतना ही हुआ था मेरा, 10,374 का हुआ था उस टाइम पे, जैसे ब्रेक पैड चेंज हुए थे। हाँ इसके अंदर भाई DF भी डला है भाई, 8 लीटर अपनी गाड़ी के अंदर DF भी डला है, वो भी इसी में इंक्लूड है। तो DF तो लगभग हर सर्विस पे डलाता हूँ मैं। जब ले गए हुए थे तो वहां पे तो भाई कम हुआ तो डलवाना पड़ा अपने को, अदरवाइज वो हमने 10 लीटर डाला था, तो वही बात है। बाकी DF की समस्या का ये बताया पांडे जी ने कि सर आपकी गाड़ी खड़ी में भी स्टार्ट रह के चली होगी तब भी इसका जो DF है वो बंद होता है। हाँ सही बात है ना भाई, गाड़ी तो इंजन तो चल ही रहा है और रेगुलरली भाई बाहर हार्मफुल गैसेज ना जाए तो उसको बर्न ही करेगा ना, तो उस चक्कर में ये चीज। तो भाई ऐसा ना एक इसकी ना प्लास्टिक की क्लैंप है अपनी, ये रही डिग्गी। हाँ ये इसको छोड़ तू, इसको खोल ले ऊपर, दो नट खोल ले ऊपर के, इसको निकाल ले।
इसमें लोक लगेगा है ये।
हाँ हाँ ये इसको खोल ले, इसको खोल ले, हाँ ये खोल ले, एक बारी बाहर निकाल ले, लॉक तो है मेरे पे, लेके आया हूँ मैं। तो भाई ये जो है ना क्लैंप है, ये था नहीं अभी महिंद्रा में ना, तो मैं ये थमाया खुलवा लेते। आसिफ अपना भाई एक्सपर्ट है ही प्लास्टिक वेल्ड करने में, और नीचे ही है ये पार्ट, ठीक है, दो नट खुलेंगे। तो ये वाला पार्ट है भाई, यहाँ से क्रैक हो गया, ले में लग गया होगा बम्पर थोड़ा सा नीचे, उसमें क्रैक हो जाता है भाई, इसके बिना फिर बम्पर फड़फड़ करता है। तो 12 नंबर के दो बोल्ट थे, ले आसिफ कर दे वेल्ड इसको, अभी वेल्ड करके फिर बना दे बढ़िया। लो जी ये हो गया अपना प्लास्टिक वेल्ड, की हाल चाल है? सत श्री अकाल। मेरी गड्डी देख ली थी, फिर मैं बुलाया गड्डी मोड़ के, यार आया मेरा गड्डी मोड़ के। और ये कहाँ गायब रहते हैं महाराज?
मैं अभी मैंने लाइन मारी सेम जब आए थे, मैंने कहा आप कहाँ हो?
हाँ <laughs> हम जिप्सी ढूंढ रहे हैं ना।
आपको क्लाम दिख गया ना।
तो भाई ये अपना प्लास्टिक वेल्ड हो गया। ले आसिफ भाई कस दे इसको, ठीक है। लॉक भी लगा दो, अगर लॉक ये वाला लग जाए तो ठीक है, नहीं तो ये वाला पतले वाला चाहिए तो मुझे बता दो, मैं गाड़ी खोल दूँ, गाड़ी में है। तो भाई ऐसे जब पार्ट नहीं मिलता तो प्लास्टिक वेल्ड करवा लेनी चाहिए, और क्या भाई। चलो बाकी वो दो पार्ट थे मैंने पेंट के लिए दे दिए, जो नैनो का बम्पर का था और अपना स्कॉर्पियन के फुट स्टेप का था। निकल लेते हैं भाई अब घर की तरफ, काफी लेट हो गया और भाई वॉशिंग नहीं करवा पाया था मैं वहां पे। सर्विस ही अपनी इतने कम टाइम में भाई एक्सप्रेस सर्विस होगी, वॉशिंग का तो भाई क्या ही करेंगे। कुछ एक काम बचा है सर्विस से रिलेटेड, वो हम कराएंगे गाड़ी का कल। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and live the life to fullest. And काफी भाई कह रहे हैं विक्रम भाई क्यों जिप्सी पे टाइम बर्बाद कर रहे हो, मतलब छोड़ आप थार रॉक्स ले लो या वो ले लो। देखो यार थार रॉक्स अलग चीज है, जिप्सी अलग चीज है। जो लोग जिप्सी का प्यार समझते हैं ना वो समझ सकते हैं, जिप्सी is love यार। और वैसे भी मैं फीचर पसंद करने वाला बंदा कम हूँ, इंजन तगड़े चक्की दे वो वाला बंदा, मतलब मेरे को ना फन टू ड्राइव चाहिए, अपना मजा आना चाहिए मेरे को चलाने में। और जिप्सी तो भाई बहुत पुराना प्यार है, क्या नहीं। <laughs> चलो जी bye bye, take care, good night. और इन्वॉल्व के दो स्प्रे भूलना मत, मैंने दोपहर को किए थे दो स्प्रे भाई, और अब तक फ्रेग्रेंस बनी हुई है गाड़ी में। और देख लो जिसमें मैंने सिर्फ स्प्रे कार्ड के ऊपर किए थे। काफी भाई कहते हैं ना विक्रम भाई फ्रेग्रेंस नहीं रहती, जल्दी से रहती, तो भाई जाती नहीं है। अच्छे से स्प्रे कार्ड के ऊपर लगाओ। और जैसा मैंने आपको एक और रिकमेंडेशन दिया कि आप अपने इस गाड़ी के कारपेट या कारपेट वाले मैट है उसके ऊपर भी एक एक स्प्रे मार दो, आहा पूरी गाड़ी में स्वाद सा आ जाएगा। करके देखना ये चीज ट्राई।